तीन दिसंबर में किसकी खुलेगी पोल और कौन बजाएगा ढोल? खेल जितना आसान दोनों के लिए दिख रहा था उतना निकला नहीं है।
तो
क्या तीन दिसंबर को भी कुछ ऐसा ही होगा?
मैं इसलिए नाच रहा था। आखिर ये आवाम समझ गई, जनता समझ गई, सबसे बड़ा भूल कमल का फूल।
bjp को 2014 में वोट पड़ा था, उससे ज्यादा bjp को 2019 में वोट पड़ा था।
नहीं पड़ा था, नहीं पड़ा था, नहीं पड़ा था।
आज मुझे लग रहा है कि bjp मुक्त भारत होने जा रहा है।
चुनाव के अंदर एक बात तो साबित हो रही है कि वो मोदी मैजिक काम नहीं कर रहा।
आठ नौ वर्षों में ऐसा मैजिक चला है जो रोम रोम करते थे, आज वो कमंडल लेकर राम राम करते रहते हैं। तो आज अगर आपने मन बदला है तो बताइए ना, नेहरू जी गलत, इंदिरा जी गलत, राजीव जी गलत।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमिश देवगन और आप देख रहे हैं देश का सबसे लोकप्रिय कार्यक्रम। जैसे क्रिकेट में कई बार आखिरी ओवर की अंतिम गेंद तक रोमांच देखने को मिलता है, यानी क्लाइमेक्स तक खेल देखने को मिलता है, ठीक उसी तरह 2024 का सेमीफाइनल कहे जा रहे पांच राज्यों के Assembly Election के नतीजों का रोमांच भी अब बड़ा बढ़ता जा रहा है। खुद congress पार्टी के साथ साथ कई एक्सपर्ट्स दावा कर रहे थे कि मध्य प्रदेश में कमल को मात और kamalnath को जनता का साथ मिल जाता है, लेकिन एग्जिट पोल के बाद अब यह तस्वीर बड़ी धुंधली पड़ती नजर आ रही है, क्योंकि कई सर्वे में गाजे बाजे के साथ bjp की 18 साल बाद फिर सत्ता में हासिल करती हुई दिखाई दे रही है। तो उधर राजस्थान में भी BJP Congress पर भारी पड़ती दिख रही है, छत्तीसगढ़ में कड़ी टक्कर दिख रही है, लेकिन वहां congress का पलड़ा भारी दिखाई दे रहा है, यानी भूपेश सबके सरदार है छत्तीसगढ़ के अंदर। और ज्यादातर एग्जिट पोल के मुताबिक तेलंगाना में congress बीआरएस के साथ में सत्ता छीनती दिख रही है। लेकिन एग्जिट पोल के बाद एक और बड़ी घटना हुई है। दुबई पहुंचे प्रधानमंत्री मोदी का भारतीय समुदाय के लोगों ने न केवल जोरदार स्वागत किया, बल्कि अब की बार 400 पार के नारे तक लगा दिए। यानी कुल मिलाकर देश से लेकर विदेशी जमीन तक चुनावी माहौल है, चुनावी रोमांच जबरदस्त उफान पर है। तो आज जनता जनार्दन के बीच होगी देश की सबसे बड़ी बहस। तीन दिसंबर में किसकी खुलेगी पोल और कौन बजाएगा ढोल, आज की चर्चा इसी पर।
मध्य प्रदेश में कमल या kamalnath, राजस्थान में राज बदलेगा या रिवाज, छत्तीसगढ़ का गढ़ किसके नाम?
एग्जैक्ट रिजल्ट से पहले एग्जिट पोल का परिणाम आ गया है और रुझान बता रहे हैं कि इस चुनावी खेल का रोमांच आखिरी ओवर तक कायम रहेगा, क्योंकि एक बड़े उलटफेर के साथ ज्यादातर सर्वे मध्य प्रदेश में शिवराज के कायम रहने का अनुमान जता रहे हैं। News18 के टारगेट पोल के मुताबिक राजस्थान में भी कमल खिलता दिख रहा है और छत्तीसगढ़ में कांटे की टक्कर के बीच congress का पलड़ा थोड़ा भारी दिख रहा है और तेलंगाना में congress के साथ जनता का हाथ दिख रहा है।
क्या आपको लगता है भ्रष्टाचार का मुद्दा भी हावी रहा है, इस वजह से congress का नंबर जो है वो टाइट दिखाई दे रहा है?
ये गंदे स्तर की राजनीति, मुझे नहीं लगता इसका असर पड़ेगा और इतना ईडी ईडी हो गया है कि उसका कुछ असर नहीं पड़ता, प्रभाव नहीं पड़ता।
जोशी जी, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप लोग ओवर कॉन्फिडेंट थे, आप में भयंकर गुटबाजी थी?
2018 जिस प्रकार का विश्वास, समर्थन और आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को मिला है, उस दावे के साथ कह सकता हूं कि राजस्थान में 135 प्लस 135 से ऊपर भारतीय जनता पार्टी की सीटें आने वाली है।
पटवारी साहब, क्या आपको लगता है कि ये कांटे की टक्कर वाकई महंगी पड़ रही है congress पार्टी को या फिर सिंधिया का जाना महंगा पड़ रहा है?
जो congress पार्टी का इंटरनल सर्वे है उसमें congress पार्टी को 135 सीट से ऊपर जा रही है, 155 तक भी जा सकती है।
मैंने पहले ही कहा था, मध्य प्रदेश में कोई कांटे की टक्कर नहीं है। भारतीय जनता पार्टी भारी बहुमत से जीतेगी।
लेकिन एक तरफ एग्जिट पोल के नतीजे थे तो दूसरी तरफ दुबई में प्रधानमंत्री के सामने भारतीय समुदाय के लोगों ने BJP के लिए 2024 में नया टारगेट सेट कर दिया।
अब की बार मोदी सरकार, हर हर मोदी, हर हर मोदी, हर हर मोदी, हर हर मोदी।
लेकिन आज जनता के बीच पांच राज्यों के ट्रेलर पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस।
तो हमारे साथ आज कौन-कौन जुड़ा है, आइए आपको मिलवा देते हैं। सबसे पहले आज का टॉपिक है किसकी खुलेगी पोल और कौन बजाएगा ढोल। तो आज के इस मेहमानों की लिस्ट में मैं अपने गेस्टों को बुलाऊंगा एक अलग अंदाज में। मेरे साथ पहले आ रहे हैं तहसीन पूनावाला। तहसीन पूनावाला का अभिनंदन है, तहसीन पूनावाला का अभिनंदन है। मेरे साथ राजनीतिक विश्लेषक हैं, उनका अभिनंदन है स्टूडियो के अंदर। मेरे साथ आ रहे हैं राजकुमार भाटी, राजकुमार भाटी, राजकुमार भाटी को बुलाते हैं। राजकुमार भाटी, शहजाद पूनावाला भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता राजकुमार भाटी, संजय कुमार चुनावी विश्लेषक जाने माने, जोरदार तालियों से अभिनंदन है। सौरभ दुबे, सूर्य मैथिल, संजय राणा, सैयद जवाद, संजीव कौशिक, मेहरुद्दीन रंगरेज, सबका अभिनंदन है।
तो किसकी खुलेगी पोल, कौन बजाएगा ढोल? तो जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए हमारे तमाम मेहमानों का, हमारे चुनावी एक्सपर्ट्स का, हमारे नेताओं का, आप सबका एक बार फिर अभिनंदन है News18 के इस मेगा शो के अंदर। और आज की चर्चा की मैं शुरुआत करूं तो सबसे पहले कुछ आंकड़े देखना जरूरी हो जाता है। ऐसा लगता है कि राजस्थान के अंदर BJP के लिए जीत इतनी आसान दिख रही थी उतनी है नहीं, और मध्य प्रदेश के अंदर congress जितनी हावी दिख रही थी उतनी है नहीं। और साथ ही साथ छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल का किला BJP नहीं भेद पा रही और बीआरएस को चुनौती दे रही है congress तेलंगाना के अंदर। तो ये कुछ बड़े आंकड़े हैं। और मध्य प्रदेश में चाहे महाकौशल हो चाहे चंबल हो, चंबल में चौंतीस सीटें हैं, BJP के खाते में उन्नीस जाती हुई दिख रही हैं, congress को माइनस बारह यानी बारह का नुकसान होता हुआ दिख रहा है। और महाकौशल जो kamalnath का इलाका है वहां BJP स्वीप करती हुई दिख रही है, सैंतालीस सीटों में से बत्तीस जीतती हुई दिख रही है और congress के खाते में पंद्रह माइनस तेरह हो रहा है और अन्य के खाते में शून्य जा रही है। यानी जहां जहां मध्य प्रदेश में अन्य थे वो सारी सीटें लगभग लगभग BJP के खाते में जा रही है और congress से से सीटें BJP छीनती हुई दिख रही है, ऐसा कई एग्जिट पोल इशारा कर रहे हैं। तहसीन पूनावाला, राजकुमार भाटी, संजय कुमार और शहजाद पूनावाला, आपका एक बार फिर अभिनंदन है। और शुरुआत इस चर्चा की मैं करते हूं संजय कुमार से, क्योंकि चुनावी विश्लेषकों का ये दिन रहता है, ये तीन दिन नेताओं के पास पहले जाना मुझे लगता है कि गलत होगा। संजय कुमार जी, खेल जितना आसान दोनों के लिए दिख रहा था उतना निकला नहीं है, क्या तीन दिसंबर को भी कुछ ऐसा ही होगा?
तो आप तो आपको क्या लगता है चुनाव विश्लेषकों और पोलस्टर्स के लिए अच्छा दिन था? उनके लिए भी उतनी ही चुनौतीपूर्ण दिन था। आप अलग-अलग राज्यों के असेसमेंट को देखें तो अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग पोलस्टर्स के असेसमेंट बहुत अलग हैं, तो किसके करीब होगा ये कह पाना तो अमीश बहुत ही मुश्किल है कि किसके करीब होगा। पोल्स ऑफ पोल्स करते हैं, क्या उसके करीब होगा? क्या कोई आउटलायर है जो किसी राज्य में एक पार्टी को बड़ी जीत दिखा रही है, क्या उसके करीब होगा? कह पाना तो बहुत मुश्किल है कि क्या होने वाला है, लेकिन मुझे लग रहा है कि सारी पार्टियों के लिए कम से कम दो बड़ी पार्टी जो हैं, congress और BJP के लिए कुछ ना कुछ अच्छे संदेश अलग-अलग राज्यों से जरूर आएंगे।
कुछ अच्छे संदेश अलग-अलग राज्यों से जरूर आएंगे। शहजाद पूनावाला, आप राजस्थान में खुद मोर्चा संभाले हुए थे, लेकिन राजस्थान में ऐसा लग रहा है कि खेल बन तो सकता है लेकिन बिगड़ भी सकता है, तो खेल बिगाड़ कौन रहा है आपका? कहीं कोई घर का भेदी तो नहीं है जो लंका ढा रहा है?
देखिए, सबसे देखिए सबसे पहले तो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना सुना था, परंतु जिस प्रकार से हमारी तीन राज्यों में जीत नजर आ रही है और congress के विश्लेषक नाचने लगे हैं, तो मुझे लगता है कि हमारी जीत में congress के विश्लेषक दीवाने होकर नाचे, तो ये अच्छी बात है, ये अच्छा संकेत है। 2018 में जब ये पांच चुनाव हुए थे राज्य के, तो हमारी एक भी सरकार नहीं थी। फिर बीच में ज्योतिरादित्य सिंधिया जी इनके यहाँ से निकल गए तो हमारी एक सरकार मध्य प्रदेश में बनी।
अब जहां पर congress पार्टी की दो राज्य सरकारें थी, छत्तीसगढ़ और राजस्थान, दोनों सरकारें उनकी जा रही है और हमारी इन दोनों जगह पर सरकार, एक छत्तीसगढ़ में तो किसी ने चांस नहीं दिया, वहां पर भी सरकार पास में हम आ चुके हैं, मध्य प्रदेश में बन रही है और राजस्थान में बन रही है। जहां तक राजस्थान का सवाल है, मैं आपको बता दूं कि जो 10 पोल है, 10 पोल में से अगर आप पोल ऑफ पोल्स निकाले तो राजस्थान में सारे पोल्स के मीन एवरेज को लेते हैं तो हम लोग 107 से 110 की सीट पे है, परंतु उससे ज़्यादा ही हम जाएंगे। और जो दो पोल्स ने हमें नहीं दिखाया है, उन्होंने ये नहीं कहा है कि इनकी सरकार बन रही है, इनको भी उन्होंने वहां पर 90 टू 100 के बीच में रखा है। जबकि मध्य प्रदेश में अगर आप देखेंगे तो ज़्यादातर जो पोल्स है उन्होंने हमें 115 दिया है और कुछ दो पोल्स ने 150 तक दिया है। अब देखिए आते हैं कि इसका निचोड़ क्या है। निचोड़ ये है कि 18
लेकिन डीके शिवकुमार का बयान तो आपने सुन ही लिया होगा, उन्होंने क्या कहा है?
नहीं
डीके शिवकुमार ने कहा है कि मुझे अगर congress हाईकमान बोले तो मैं पांचों राज्यों में सरकार बनवा दूंगा।
नहीं, वो खुद की अपनी सरकार बनवा ले, जहां पर उनकी मंशा है कि वो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, वहां पर तो वो अपने आप को मुख्यमंत्री बना नहीं पा रहे हैं।
वहां तो बनवा ली उन्होंने, आपको हराया कर्नाटक के अंदर।
नहीं नहीं, बिल्कुल हराया। और उसके दो हज़ार
लास्ट टाइम रिजल्ट डे पर bjp का मुंह थोड़ा उतरा हुआ था, मतलब आप प्रवक्ताओं का मुंह थोड़ा उतरा हुआ था कर्नाटक के नतीजों के बाद।
दो हज़ार अठ नहीं नहीं, देखिए ऐसा है कि राजनीति में हार जीत होती रहती है।
जी,
कर्नाटका में हम निश्चित हारे, हिमाचल प्रदेश में भी हम हारे, परंतु हम उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गुजरात, पंजाब, नॉर्थ ईस्ट में यहाँ पर हम जीते भी हैं।
पर डीके शिवकुमार को हल्के में नहीं ले सकते आप।
बिल्कुल मैं हल्के में कभी लेता ही नहीं हूं। और ये तो बात सिद्धरमैया जी को भी ज्यादा अच्छी तरह से पता होगा, मुझसे भी ज्यादा अच्छा पता होगा कि हल्के में डीके शिवकुमार को नहीं ले सकते।
जी,
अब पता नहीं कि राजस्थान में इन्होंने कितने लोगों को वादा करके रखा है, छत्तीसगढ़ में कितने लोगों को वादा करके रखा है।
पर सवाल का एक जवाब नहीं दिया भाई, एक सवाल का जवाब नहीं दिया।
तो
कहीं घर का बेदी तो लंका नहीं ढारा राजस्थान के अंदर, वो सवाल का जवाब आप गोल कर गए।
देखिए, मैं आपको बताता हूं कि संकेत बिल्कुल साफ है। यहां पर जो भेद हो रहा है, जहां पर लंका ढा रही है, वो इन्हीं के यहां पर है।
जी।
हमारे यहां पर तो तीनों ही जगहों पर कमल प्रचंड तरीके से खिला, छत्तीसगढ़ में भी प्रचंड तरीके से खिलेगा।
तहसीन जी, आप अभी जब एंट्री कर रहे थे तो गाजे बाजे के साथ डांस वांस हो रहा था, तो मुझे एक बताइए, ये खुशी के आंसू हैं या गम के आंसू हैं?
आपको मेरे चेहरे पे आंसू कहाँ दिख रहे हैं मेरे भाई, वो बता दीजिए मुझे।
मतलब सवाल है ये
मेरे मुस्कुराहट ही है। और नृत्य जो है हमारे भारतीय संस्कृति का एक हिस्सा है, ये लोग को समझ में नहीं आएगा, तो इसलिए वो पर्सनल कमेंट्स करते हैं। लेकिन मैं इसलिए नाच रहा था, इसलिए मैं खुश हो रहा था कि आखिर ये आवाम समझ गई, जनता समझ गई, सबसे बड़ा भूल कमल का फूल। इसलिए पांचों राज्यों में से चार राज्यों में इनकी सरकार नहीं बनने वाली। हाँ, मैं इनको, क्योंकि इन्होंने राजस्थान में काम किया, मैं एक्चुअली इनको बधाई देना चाहता हूँ, अच्छा काम किया और राजस्थान में इनको एज है। लेकिन मैं कह रहा हूँ और मैं दोबारा से ये चीज़ रिपीट कर रहा हूँ, मध्य प्रदेश में तीन दिसंबर को अमित जी मैं आपको ज्वाइन कर रहा हूँ, kamalnath जी मुख्यमंत्री तीन दिसंबर के बाद बनेंगे। तेलंगाना में एक सुनामी है, रेवंत रेड्डी बनेंगे। छत्तीसगढ़ में दोबारा से congress की सरकार आई आ रही है और मिजोरम में भी जो सरकार आ रही है वो congress के साथ ही अलायंस का होगा, क्योंकि वहां के मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री के साथ स्टेज शेयर करने को मना कर दिया।
आपके अलायंस वाली।
तो ये चार राज्यों में congress आ रही है और डांस करना तो मेरा बनता है।
जी ओके, चलिए, एक कहावत है, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, तो आपने congress का खेल बिगाड़ा है या बनाया है? ये सवाल जरूर आएगा, क्योंकि आचार्य प्रमोद कृष्णम जो कि congress पार्टी के नेता हैं, प्रियंका गांधी जी के एडवाइजर, उन्होंने बोला कि अगर मध्य प्रदेश में bjp को जीत की जीत होती है तो इसकी बधाई शिवराज सिंह चौहान के साथ साथ अखिलेश यादव को भी जाएगी, क्योंकि जो उन्होंने कर्म करा है वो हम सबके सामने है।
नहीं, हम तो मध्य प्रदेश में अपना बनाने के लिए गए थे, किसी का बिगाड़ने के लिए नहीं।
पर आपका एक दो बन रहे हैं शायद उधर।
और बिगाड़ने का हम काम करते भी नहीं हैं, हम हमेशा पॉजिटिव रचनात्मक राजनीति करते हैं। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहना चाहूँगा कि जब चुनाव शुरू हुए थे तो मध्य प्रदेश में congress की का माहौल दिखाई दे रहा था और अब एग्जिट पोल कुछ उलट बता रहा। अगर ऐसा है, अगर ये एग्जिट पोल सही उतरा तीन तारीख को, तो इसके लिए जिम्मेदार केवल के, केवल और केवल kamalnath होंगे। ये एग्जिट
क्या 3 दिसंबर के बाद निर्धारित होगा? क्योंकि सपा तो पीडीए बना चुकी है और हार के लिए अगर कोई जिम्मेदार होगा तो kamalnath होंगे। आगे
पीडीए हमारा गठबंधन नहीं है, पीडीए हमारा नारा है, हमारा फॉर्मूला है, पिछड़ा, दलित, अल्पसंख्यक, आदिवासी।
जी
और मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं, चुनावों में पीडीए बड़ा फैक्टर इनमें भी है और आने वाले चुनाव में भी होगा, चौबीस में भी।
ठीक है, ठीक है जी।
मैं एक बात बताऊं, अगर अगर छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल मजबूत नजर आ रहे हैं तो केवल इसलिए कि उन्होंने सामाजिक न्याय के लिए काम किया। राजस्थान में आपने कहा कि घर का बेदी लंका ढाए, ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि सचिन पायलट congress को हरवा देंगे। माननीय मोदी जी राजस्थान गए तो वहां पे सचिन पायलट के लिए भी बोला कि राजेश पायलट के लिए भी बोला।
नहीं, भेदी तो इनका ही हो सकता है, आप भेदी उन्हीं का क्यों ढूंढ रहे हैं?
नहीं नहीं, मैं उनका नहीं ढूंढ रहा, मैं तो congress की बात कर रहा हूं।
भेदी तो इनका भी हो सकता है। जी जी जी
वो उम्मीद लगाए बैठी है congress bjp कि सचिन पायलट बिगाड़ेंगे। उन्होंने कहा कि राजेश पायलट के साथ भी ये किया था और गुर्जर समाज का नाम भी लिया।
जी।
राजस्थान में जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी तो बहत्तर गुर्जरों को गोलियों से भून दिया गया था, उनकी हत्या की गई थी। इसे गुर्जर समाज भूला नहीं है।
नहीं, congress ने गुजरों को तो साइडलाइन करा राजस्थान में, जिसका उस पूरी बेल्ट में नुकसान हो रहा है।
नहीं, लेकिन bjp ने तो जान से मारा,
कोई नहीं किया था,
जी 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 नहीं,
राजनीति में साइडलाइन
बिल्कुल नहीं किया,
पर नुकसान हो रहा है उस पूरी बेल्ट के अंदर।
कर दिया, अलग बात है। bjp ने तो हत्याएं की।
बिल्कुल नहीं किया,
ओके ओके
अमित जी,
बिल्कुल नहीं किया।
और kamalnath जिम्मेदार है, तहसीन पूनावाला, kamalnath जिम्मेदार होंगे अगर जो हार हो रही है, जैसे राजकुमार भाटी ने बोला।
यह उनका विशेष अधिकार है बोलना और ये उनका विश्लेषण करने का अधिकार है। लेकिन मैं आपको इस चैनल पे चुनौती देके जा रहा हूं अमित जी, आज से नहीं, मैं पहले से आपके पास आ रहा हूं।
नहीं, आप बोल रहे हैं लगातार, आपने
तीन दिसंबर के, और kamalnath जी ने आपको इंटरव्यू भी दिया, कॉन्फिडेंट है, मैं बता रहा हूं आपको तीन दिसंबर के बाद जो सरकार बनेगी उसके मुख्यमंत्री kamalnath होंगे।
ठीक है, ओके ओके ओके।
उस इंटरव्यू में मुझे याद आ रहा है kamalnath जी ने कहा था कि अखिलेश को वोट देना मतलब वेस्ट करना है अपना वोट, तो वो भी शायद भूल चुके होंगे, छोड़ दीजिए।
जो ये राजस्थान की बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, मैं इनसे बहुत विनम्रता से पूछना चाहता हूं। पिछली बार सवा लाख वोटों के मार्जिन से आपकी सरकार बनी थी, तब करनी सेना ने ये नारा लगाया था, वसुंधरा तेरी खैर नहीं और मोदी जी आपसे बैर नहीं।
इस बारी खैर है वसुंधरा जी की कि नहीं है?
बिल्कुल वसुंधरा जी के तो साथ खड़ी है पार्टी। तो क्या, एक मिनट भाई, क्या बीच में बोल रहे हो, चिल्ला क्यों रहे हो, सुन लो ना।
अच्छा ठीक ठीक
लेकिन इस बार ना तो करनी सेना विरोध कर रही है और सचिन पायलट के माध्यम से जो आपने गुजर भा-, गुजर भाइयों को बहला फुसला लिया था, अब गुजर भाई भी विरोध में है और कर्नल बैंसला के बेटे विजय बैंसला को चुनाव लड़ाकर जो भारतीय जनता पार्टी ने एज लिया है उसको आप कैसा देख रहे हैं?
ओके ओके, ये ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कर्नल बैंसला के जो बेटे
जब कर्नल बैंसला को लड़ाया था तभी नहीं सरकार बनी थी BJP की, बेटे को
हाँ एक
जी जी जी,
लड़ा के क्या बनेगी?
मैं मैं वही बता रहा था, जब वो लड़े थे,
पिछली बार तो कर्नल बैंसला खुद को
आप कह रहे हैं कि कर्नल बैंसला के
हाँ वो
लड़ाया था।
बे, की बेटे की पॉलिटिकल हैसियत नहीं है राजस्थान में।
खुद लड़े थे लास्ट टाइम, वो नहीं कह रहे, वो नहीं कह रहे,
नहीं नहीं है, हम ये थोड़ी कह रहे हैं,
हाँ तो फिर
बिल्कुल है, लेकिन जब लास्ट टाइम लड़े थे ना वे,
लेकिन हम ये कह रहे हैं
जी
जब कर्नल साहब लास्ट टाइम लड़े थे ना, उसके बाद congress की सरकार बनी। ये बिल्कुल सही कहा मेरे भाई ने, सेल्फ गोल इसको कहते हैं, गोल ढूंढना, अपना फुटबॉल लेना और उसके अंदर मारना, ये सेल्फ गोल हो गया।
जी
सुनिए, सेल्फ गोल आप लोगों ने किया है।
ये ये और ये काम कर रहे थे राजस्थान में, मारी और सेल्फ गोल।
सचिन सचिन पायलट को जिस प्रकार अपमानित आपने किया था लगातार पांच साल, वो सेल्फ गोल आपने किया सवा लाख वोटरों के द्वारा।
अरे भाई सचिन से मेरी रोज बात हो, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड,
सुनिए ना,
अच्छा ठीक ठीक, ए ए ए
ये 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 एक सेकंड, अमित जी जवाब बनता है।
22 लाख नया मतदाता, इस बार नया वोटर निकला है, वो भी नरेंद्र मोदी जी से
अमित जी, अमित
ठीक है, आपने अब अब
इंस्पायर्ड है।
जी, अमित जी, आपके शो पे एक चीज कह रहा हूं, ये इन्होंने एक बात शुरू की थी बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, उसको मैं रिपीट करता हूं।
अब आपने एक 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 जी जी जी।
सचिन पायलट से रोज मेरी बात होती है, अब भी शो में आने से पहले उनकी बात हुई। सचिन पायलट को नहीं लगता उनका अपमान हुआ, ये भाजपा वालों को लगता है सचिन का अपमान हो गया, सचिन का अपमान हो गया।
ठीक है, ओके, शहजाद शहजाद कुछ कहना रहे
अरे कहां से आ गए भाई आप लोग?
नहीं नहीं, ये केवल ये केवल congress में हो सकता है कि किसी को निकम्मा, नकारा और गद्दार कहना ये अपमान
देन सैयद जवाद में आपके पास आ रहा हूं, फिर संजय कुमार आपके पास आता हूं।
और वो गलत था, और
ना माना जाए। सुन लीजिए तहसीन, मैंने आपके
आपके बीच में नहीं बोले,
वो गलत।
बीच में नहीं बोला, हाँ मैंने आपके बीच में नहीं बोला।
गिव हिम 30 सेकंड्स।
तो अब देखिए, मुझे लगता है कि ऐसी शब्दावली। दूसरी बात मैं से पूछना चाहता हूँ, चुनाव के एक दिन पहले जो आखिरी ऐड छपा है congress पार्टी का, उसमें किसकी तस्वीर थे? अशोक गहलोत की तस्वीर थी, खड़गे जी की तस्वीर गायब, दलित नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष गायब, राहुल गांधी की तस्वीर थी, ना सचिन पायलट ना कोई और नेता। यही दिखाता है कि किस प्रकार से congress पार्टी की सोच है कि गुजरों का अपमान, दलितों का अपमान वो तो छोड़ दीजिए, पर महिलाओं का और युवाओं का जिस प्रकार से अपमान किया। देखिए, राजस्थान में रहे नहीं है, वहां पर बेरोजगारी चरम पर थी और उसके बाद 18-18 पेपर लीक हुए और सारे पेपर लीक के माफिया congress के साथ जुड़े थे। इसलिए ये बदला बदलाव का वोट नहीं, ये बदले का वोट था और निश्चित रूप से राजस्थान में जो नतीजे आएंगे वो इनको चौंकाने वाले होंगे और कई वर्षों तक congress पार्टी की सरकार वहां पर बनने नहीं वाली।
राजस्थान, मेवाड़, शेखावटी, हड़ौती, जैसलमेर, बीकानेर, ढूंढा ढूंढार और जयपुर, ये संभागों में लगभग लगभग बटा हुआ है। मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं संजय जी, क्या आपको लगता है कि सचिन पायलट सचिन पायलट खुद नाराज नहीं हो सकते, लेकिन उनको एक बहुत बड़ा वोट बैंक था तो उनको मुख्यमंत्री देखना चाहता था, और मुख्यमंत्री नहीं तो पीसीसी अध्यक्ष तो देखना ही चाहता था, लेकिन सचिन पायलट के साथ जो congress ने करा या फिर congress के राजस्थान शासन ने करा, उसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है क्या?
अमीश देखिए, जितने एग्जिट पोल के आकलन है उसमें लगभग ऐसा लग रहा है कि BJP को बढ़त है। अगर BJP को बढ़त है तो कहीं ना कहीं congress पिछड़ रही है। आप जिस आ, बात का जिक्र कर रहे हैं, मुझे लगता है कि गुर्जर समुदाय के जो वोटर हैं, पिछली बार 2018 के चुनाव में उन्होंने बढ़ चढ़ कर वोट किया क्योंकि एक उम्मीद थी। सचिन पायलट पार्टी के चेहरे थे, उन्होंने जमकर पार्टी का प्रचार किया, उस समय एक उम्मीद थी कि सचिन पायलट उनके समुदाय का एक व्यक्ति राजस्थान का मुख्यमंत्री बनेगा। इस बार लगभग ये तय है, अगर congress जीत भी जाती है तो वो अशोक गहलोत की जीत मानी जाएगी और किसी भी सूरत में अशोक गहलोत को हटाकर सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाना पार्टी के लिए संभव नहीं होगा। तो संदेश एक मुझे लगता है उनके कोर सपोर्टर जो हैं, गुजर समुदाय के लोग, कहीं ना कहीं एक संदेश उनके बीच में गया कि अगर congress जीत भी जाती है तो सचिन पायलट के सीएम बनने की संभावना नहीं है, तो उनमें उदासीनता आई होगी। और मुझे लगता है कि उनका वोट जितना जितना बढ़ चढ़ कर उन्होंने 2018 में congress के लिए वोट किया था, वो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं खिसक कर BJP की तरफ गया होगा इन चुनाव में।
जी, एक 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 सवाल मैं आता हूं, मैं सैयद जवाद आपके पास आता हूं, आपका क्या सवाल है और क्या आपको लगता है इस चुनाव के अंदर congress के लिए ज्यादा स्ट्रेस की बात है, क्योंकि दो राज्यों में लगभग उनकी सरकार है और मध्य प्रदेश में वो एज पे नजर आ रहे थे, लेकिन अब पीछे नजर आ रहे हैं एग्जिट पोल के मुताबिक।
देखिए, एक बात तो आपके सवाल के अंदर ही सवाल निकल आया कि बहुत वक्त से एक बात कही जाती थी कि Modi magic, Modi magic, Modi magic. अगर आपकी बात सही साबित हुई तो मोदी मैजिक काम नहीं कर रहा है। अगर यही मोदी मैजिक अगर होता तो छत्तीसगढ़ में ये नतीजे को हम जो देख रहे हैं वो नहीं होते। मध्य प्रदेश में भी इतना बड़ा क्लीन स्वीप नहीं नजर आ रहा है जिस तरीके से एग्जिट पोल आ रहे हैं, और अभी राजस्थान के अंदर भी स्थिति वो नहीं है जो
मतलब आप कह रहे हैं मध्य प्रदेश में 18 साल के शासन के बाद भी BJP अगर सरकार बनाने की स्थिति में आ रही है तो आपको वो क्लीन स्वीप नहीं नजर आ रहा।
सुनिए सुनिए, नहीं नहीं है, नहीं है, नहीं नहीं नहीं, सुनिए सुनिए सुनिए,
मतलब कमाल की बात कर रहे हैं आप, विश्लेषण आपका कमाल है सर।
देखिए मोदी मैजिक जो है ना वो खत्म हो गया। आपकी इस बात से तो साबित हो गया कि मोदी मैजिक खत्म हो गया। और दूसरी बात बता दूं, 35 विधायक ऐसे हैं जो वसुंधरा राजे खेमे के थे और वो निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। आपको पता होगा कैलाश मेघवाल साहब, जिन्होंने मेघवाल साहब के खिलाफ नहीं नहीं उसमें सुनिए, अभी भी बागी विधायक इनमें सबसे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी में करीब, और लगभग लगभग यही congress में थे, 20 से 22 अधिक विधायक जो हैं उनके खिलाफ लड़े।
कई तो बैठ गए, अठारह अठारह बैठ गए थे उसमें से।
तो जिस मोदी मैजिक की बात करी जा रही थी, इस चुनाव के अंदर एक बात तो साबित हो रही है कि वो मोदी मैजिक काम नहीं कर रहा। और 2024 के अंदर
अच्छा ठीक है, मैं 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 जवाब मैं जवाब मैं मैं जवाब लेता हूं। मैं शहजाद आप इसका जवाब दीजिए, फिर संजय जी मैं इस पर आता हूं। मोदी फैक्टर कितना इन राज्यों में हावी रहा है? शहजाद पूनावाला, सैयद जवाद का कहना है कि मोदी मैजिक नहीं है, आपका भी कुछ ऐड है? आप सवाल पूछ लीजिए, पूछ लीजिए अपना।
मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ शहजाद भाई से, ये चुनाव से पहले दो, 2020 में ये, ये नारा लगाया था कि congress मुक्त भारत हो जाएगा। आज मुझे लग रहा है कि BJP मुक्त भारत होने जा रहा है, तो ये इस, इस ये नारा इन्होंने क्यों नहीं लिया?
ठीक है
दूसरा, सीएम के फेस तो congress के पास सारे हैं, आपके पास कौन सी स्टेट में सीएम का चेहरा था जो आपने घोषित
ठीक है, ये एक अच्छा सवाल है, एक अच्छा सवाल है, जवाब।
देखिए, जहां तक सीएम फेस की बात है तो kamalnath, जहां पर मध्य प्रदेश में सरकार नहीं थी इनकी, वहां पर kamalnath को घोषित कर दिया, परंतु जहां सरकारें थी छत्तीसगढ़ और राजस्थान, वहां पर अशोक गहलोत या भूपेश बघेल को नहीं बनाया। तो मुझे लगता है इसी से पता चल जाता है कि अपनी सरकार की गारंटी लेने को तैयार नहीं थे ये लोग। गारंटी पूरे देश में चिल्लाते, अपनी गारंटी लेने की स्थिति में नहीं है। मैंने आपके बीच में नहीं बोला भाई साहब। अच्छा, और जहां तक मोदी मैजिक की बात है, अमीश जी बाकी सब तो छोड़ दीजिए, आठ नौ वर्षों में ऐसा मैजिक चला है जो रोम रोम करते थे, आज वो कमंडल लेकर राम राम करते रहते हैं और हर मंदिर मंदिर के चक्कर काटते हैं। अरे सैयद जवाद साहब, अरे जवाद साहब काहे
मैं एक बात
अच्छा ठीक है, ठीक है,
आप काहे उलझ रहे इतना भाई?
मैजिक होता तो कर्नाटक में कहाँ चला गया?
अरे जवाद साहब, मैं अरे भाई इतना क्यों परेशान है भाई?
यही मोदी मैजिक होता तो हिमाचल में कहाँ चला गया?
अरे राम मंदिर बन रहा है, इतना परेशान क्यों है जवाद?
यही मोदी मैजिक होता तो दिल्ली में कहाँ चला
अरे भाई अमीश जी, अरे
जी जी, ये,
गया?
अमीश जी,
ये, ये मैं
कहाँ है मोदी मैजिक?
ए भाई नहीं ये
मौका दे रहा हूं, एक सेकंड, ये
फर्जी है।
परेशानी क्यों है? 22 जनवरी को प्रभु श्री राम का मंदिर बन रहा है, ये परेशान क्यों है?
एक्सपर्ट्स हैं, इनका भी दिन है आज। एक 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 सवाल पूछ रहे सब, एक एक एक।
ये सैयद जवाद क्यों परेशान है?
अमीश अमीश भा, अमीश भाई टीवी चैनलों को जब खोल रहे हैं तो जितने आंकड़े उस पर दिखाई दे रहे हैं, मुझे लगता है कि ये जितने भी एग्जिट पोल करने वाले हैं मुझे बाबाओं के जैसे दिख रहे हैं।
मोदी मैजिक है कि नहीं आपकी राय में?
बाबा
कोई कम कोई ज़्यादा कोई तालमेल नहीं और हम बाबाओं के जैसे जैसे वो भविष्यवाणियाँ
किसके जैसे दिख रहे हैं? बाबाओं के जैसे। अच्छा,
ये आम आदमी पार्टी से इनको तो कुछ दिया ही नहीं है ना, इसलिए बाबा ही नजर आएंगे तब।
करते हैं उसी तरह से। मेरी बात तो सुन लीजिए, अरे भाई साहब सुन तो लीजिए।
ये आम आदमी पार्टी के हैं,
पांच राज्यों के चुनाव में
अरे
इनको सब जगह जीरो
पांच
मुझे लगा, मुझे लगा बाबा योगी बाबा को भी योगी बाबा कहते हैं, मुझे लगा बाबा जैसे दिख रहे हैं, योगी जी जैसे दिख रहे हैं।
है।
पांच राज्यों के चुनाव में बड़े डंके की चोट पे मोदी जी को आगे करके चुनाव लड़ा गया है। यदि पांच राज्यों में करारी शिकस्त होती है भारतीय जनता पार्टी की, क्या ये मानेंगे कि मोदी मैजिक?
ठीक है, आपका सवाल बड़ा है कि मोदी मैजिक है कि नहीं है। संजय कुमार जी से बेहतर कौन होगा?
हाँ देखिए,
भाई शहजाद पूनावाला तो उनकी पार्टी के हैं तो जवाब देंगे, तहसीन उनके विरोधी हैं, राजकुमार भाटी उनके विरोधी हैं। संजय कुमार, क्या आपको लगता है मोदी अगर चुनाव में जाते हैं तो प्लस करते हैं या मोदी का फैक्टर का इंपैक्ट नहीं होता? Your clear answer on this.
मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी की अपनी छवि बरकरार है, उनकी पॉपुलैरिटी बरकरार है। BJP जितना भी प्रदर्शन करती है, मैं कह रहा हूं कि हो सकता है BJP तीन राज्यों में हार जाए, लेकिन इसके बावजूद जो वोट BJP को मिलेगा उसमें प्रधानमंत्री मोदी का एक बड़ा कंट्रीब्यूशन है। केंद्र सरकार से सेटिस्फैक्शन हाई है, प्रधानमंत्री मोदी की पॉपुलैरिटी हाई है, और ये एज्यूम करना होगा कि अगर प्रधानमंत्री मोदी कैंपेन नहीं कर रहे होते या एग्रेसिवली वो पार्टी का नेतृत्व नहीं कर रहे होते तो शायद BJP का प्रदर्शन और खराब होता। तो ये कहना कि मोदी मैजिक, अगर BJP हार भी जाए तो कम से कम मुझे नहीं लगता है कि मोदी मैजिक बिल्कुल गायब हो गई।
ठीक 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 ठीक, लेकिन लेकिन एक, एक एडेड वैल्यू ऐड होती है,
ये जरूर है कि ये जरूर है कि प्रधानमंत्री मोदी की एबिलिटी अपने पार्टी के, के लिए वोट जो खींचने के लिए विधानसभा में कम और लोकसभा में ज्यादा है। क्यों?
ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। क्या आपको लगता है शहजाद, मेरा सवाल ये है और ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि आप नरेंद्र मोदी पे होनली एंड सोलली डिपेंडेंट है भारतीय जनता पार्टी, मोदी जी आएंगे नैया पार लगाएंगे, और ऐसा कर्नाटक के अंदर आपके सीएम ने किस तरह का प्रदर्शन किया, लेकिन उसके बावजूद आपको उम्मीद थी कि मोदी गए हैं, अमित शाह गए हैं, नड्डा जी गए हैं और खासतौर पर मोदी फैक्टर है तो जीत मिल ही जाएगी। क्या आपको लगता है कि आपको लोकल लीडरशिप पे काम करने की आवश्यकता है, चाहे वो छत्तीसगढ़ हो चाहे वो राजस्थान हो, मध्य प्रदेश में तो है आपके पास?
देखिए, मुझे लगता है कि अगर राजस्थान में ये आकलन किया जा रहा है कि हम लोगों ने ज़्यादा वहाँ पे डिपेंड किया और मध्य प्रदेश में नहीं किया, तो मुझे बताइए फिर मध्य प्रदेश में तो सीधे सीधे आपका कहना ये है कि हम लोगों ने मोदी मैजिक चलाया। देखिए, इस प्रकार का विश्लेषण जो है वो चयनात्मक रूप से नहीं किया जा सकता। नरेंद्र मोदी जी हमारे पास एक बहुत ही बड़े एसेट है। निश्चित रूप से उनकी सरकार जो केंद्र में चल रही है उसके चलते आज अर्थव्यवस्था साढ़े सात फीसद की रेट से बढ़ रही है, आज सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था है, तेरह करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकल आए हैं। जिस प्रकार से उज्ज्वला योजना हो या नल से जल योजना हो, ये सारी चीजें मोदी जी की उपलब्धि है, तो निश्चित रूप से हम उसको गिनाएंगे। आपके पास ऐसा, आपके पास लायबिलिटी है कि राहुल गांधी का आप चेहरा आगे नहीं करना चाहते हैं या कई जगहों पर जहां पर राहुल गांधी गए हैं वहां पर आपको फायदा नहीं होता, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि हम अपने नेता को हम आगे नहीं करेंगे।
एक सेकंड सर, सर बीच बीच में नहीं, बीच में नहीं, बीच में नहीं, आप कह रहे हैं राहुल गांधी लायबिलिटी है, मोदी एसेट है, आपके अकॉर्डिंग, आपके अकॉर्डिंग।
देखिए, मैं तो केवल कहता हूं कि इनका आकलन कीजिए, जहां पर भी राहुल गांधी का हस्तक्षेप रहा वहां पर देखिए, संजीव जी आप तो आम आदमी पार्टी में आ चुके हैं, आप congress के लिए इतना बुरा क्यों लग रहा है आपको?
जी एक सेकंड, अब आप बीच बीच में नहीं, आपको मौका मिला। अरे आप, आप, आपको, आपको मौका मिला।
आ, सुन लीजिए, देखिए
उनका कहना है कि कब तक आप मोदी जी के पीछे छुपे रहेंगे, इसका जवाब।
नहीं, ऐसा है कि जिस पार्टी, जिस पार्टी का पूरा अस्तित्व एक परिवार पर निर्भर है, वो कह रहा है कि एक नेता जो हमारे प्रधानमंत्री है, जो देश के लिए सतत काम कर रहे हैं, उनके कामों को हम ना ले जाए जनता के पास, तो मुझे लगता है ये बड़ी अन्याय की बात है।
जी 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 तहसीन पूनावाला, अगर मोदी वोट दिला रहे हैं, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं आपके पास, आपके पास भी राणा जी आ रहा हूं। अगर मोदी वोट दिलवा रहे हैं और bjp उसका इस्तेमाल कर रही है, वो उनके नेता हैं, जैसे congress के पास राहुल गांधी है, समाजवादी पार्टी के पास अखिलेश यादव है, बीएसपी के पास बहन मायावती है, आम आदमी पार्टी के पास अरविंद केजरीवाल, भगवंत मान सलीके के नेता हैं, bjp के पास मोदी अमित शाह है, तो क्यों नहीं उनको इस्तेमाल करेगी? इसके अंदर हर्ज क्या है? मोदी के पीछे छुप जाते हैं, मोदी को आगे कर देते हैं।
अभी जी, कोई भी अगर एनालिसिस हो वो बड़ी गंभीरता से होनी चाहिए और मैं इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूं कि प्रधानमंत्री, माननीय प्रधानमंत्री हमारे देश के सबसे बड़े पॉलिटिकल लीडर है और भाजपा के लिए वे एसेट है और सिर्फ केंद्र के चुनाव में नहीं, राज्य के चुनाव में भी वो एक एडिशनल वोट लाते। बहुत सारे ऐसे फेंस सिटर्स हैं जो भाजपा के लिए इसलिए वोट करते क्योंकि वहां पे माननीय प्रधानमंत्री है, तो उसका इस्तेमाल करना बिल्कुल जायज है, no two ways about it. लेकिन दिक्कत कब आती है जब माननीय प्रधानमंत्री से लेके अमित शाह जी तक जो भी बातचीत करते हैं देश से, युवा से, प्रचार के अंदर, वे बात सिर्फ धर्म और जाति पर करते हैं, वे अपना जो परफॉर्मेंस है उस पर बात नहीं करते। अमित जी, मैंने आपके एक शो पे एक चीज कहा था, मैं उसको रिपीट करता हूं। भारतीय जनता पार्टी वो बिग बॉस की जो ओरी है ना, ओरी की तरह है, अपना कुछ नहीं बताएगी। हम ओरी, वो ओरी एक कैरेक्टर है, उसको भारतीय जनता पार्टी वैसी, वो ओरी ना, वो ये नहीं बताएगी।
कौन किसकी तरह है? अरे अरे
वो ओरी को पूछना आप क्या करते हैं, हम ये करते वो नहीं, आपने ये नहीं किया, हम वीडियो एडिटिंग करते, हम वो करते। अरे भैया आपने क्या किया वो बताओ। अब आप सुनिए मेरी बात, मैं थोड़ी सी बात समाप्त होनी चाहिए, मैं आपके बीच में नहीं बोला। आपने क्या किया, आप क्या करना चाहते हो, वो देश के प्रोबेबली देश भी पूछ रहा है भारतीय जनता पार्टी करती क्या है, देश भी
अरे पब्लिक पूछ रही है ओरी कौन है, जानते हैं भैया आप लोग?
मैं
पूछते हैं,
अरे हम ही नहीं जान
मैं मैं
और वो ही सवाल है करते क्या।
रहे इसका मतलब। जी जी
अब आप देखिए, अब आप देखिए, congress का मैनिफेस्टो था राजस्थान के अंदर, कॉपी पेस्ट करते उसको तेलंगाना में और वो मध्य प्रदेश में कर दिया।
मैं एक वाक्य में बता दूं।
मध्य प्रदेश में सारी हमारी बहनाएं ने पूछी कि हमने ऐसा क्या किया कि आप हमको पांच सौ रुपए में सिलेंडर दे रहे, उत्तर प्रदेश के हमारी बहनें को नहीं दे रहे। ये इनका वही है एक तर्क, यहाँ पे एक चीज कहना, वहां पर एक चीज कहना। आपने नौ साल में आपका शासन था, माननीय प्रधानमंत्री एक अच्छे नेता है, आपने क्या डिलीवर किया उस पर बोले।
अमीश जी,
वहां जाकर राजस्थान में सचिन पायलट का अपमान हो गया, वहां जाकर आपने ऐसा किया, ये चीज क्या कर रहे हो?
अमीश जी, अमीश जी,
कोई और करे तो उसको रेवड़ी कहते, खुद करे तो हम करे तो गुनहगार, ये करे तो चमत्कार, ये तो नहीं चलेगा ना सर।
अमीश जी, अमीश जी, हाँ, आ, अगर किसी को डाउट होए कि कौन है ये औरी, तो मैं आपको बता दूं सिंपल और सरल
ठीक है, ओके ओके, शहजाद शहजाद
भारतीय जनता पार्टी।
शब्दों में, मैं सिंपल सरल शब्दों में बता दूं कि जो राहुल गांधी राजनीति में है वही औरी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में है, तो आप समझ ले।
ये व्यक्तिगत होते हैं।
अमीश जी, अमीश जी ये तरीका गलत है।
अरे ठीक है, आप बोलिए अपनी दस सेकंड में अपनी बात रखिए।
अमीश जी, इनकी राज्यों में, पांच राज्यों में दो राज्य सरकारें इनकी थी, एक राज्य सरकार हमारी थी। मध्य प्रदेश में बीमारू राज्य जिसको बनाकर छोड़ा था, हमने इसको विकसित राज्य बनाया, हमने वहां के सारे काम गिनवाए।
विकसित।
मध्य प्रदेश की इकोनॉमी आज सबसे ज्यादा तेजी से बढ़ने वाली, नक्सल मुक्त किया, सिमी मुक्त किया, डाकू मुक्त किया। इन्होंने राजस्थान को महिला उत्पीड़न में नंबर वन, पेपर लीक में नंबर वन, भ्रष्टाचार में नंबर वन कर दिया।
मुझे मौका मिलेगा, मुझे मौका मिलेगा,
इनको कहा कि राजस्थान के काम गिनाओ तो ये आगे ओबीसी कास्ट सेंसस पर। सुन लीजिए, अब ओबीसी कास्ट सेंसस पर आए तो हमने नहीं, अखिलेश जी की पार्टी ने कहा कि इनसे बड़ा चालू धोखेबाज पार्टी कोई नहीं है, इन्होंने रुकवाया था। अब बात कर रहे हैं ओबीसी सेंसस की, तो बताइए कौन है? ये थे विभाजनकारी लोग लेकर आए थे, सोच लेकर आए थे।
जी
हमने तो कहा कि हम अपने काम के साथ, तुम अपना काम गिनवा दो।
मैं जवाब दे दूं?
ठीक है, आ, आप तहसीन बोल लीजिए दस सेकंड, और उसके बाद मैं आपकी बता रहा हूं, आप काफी देर से नहीं बोले, आप भी नहीं बोले। बोलिए तहसीन
इनको सिर्फ एक ही लाइन है, क्योंकि मन की बात लंबी और खोखली होती है, काम की बात सटीक होती है। ये चले थे चौबीस जी चले थे, छब्बीस जी बने, दुबे जी बनकर रह गए। अब मैं उनका उत्तर देता हूं इनको। कास्ट सेंसस की बात की, आप आज इस मंच पे बता दीजिए आप कास्ट सेंसस के खिलाफ है। चलो हमने पहले नहीं किया, आज तो कह रहे, आप कह दो इसके खिलाफ है। यहां पर आकर शो पे कहेंगे आप ये कर रहे हो, आप वो कर रहे हो, आप इसके खिलाफ हो या नहीं।
एक सेकेंड अमीश जी जवाब, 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 अमीश जी
BJP, BJP
जी।
जवाब।
जी जवाब जवाब जवाब, दस सेकंड जवाब
बिहार में इसका क्रेडिट लेती है,
आपने सवाल
जवाब जवाब
BJP बिहार में इसका
पूछ लिया,
जवाब
क्रेडिट लेती है,
सवाल।
जवाब जवाब जवाब।
यहां पर आकर उल्टा कहते हैं हम करें तो चमत्कार, ये करें तो गुनहगार, यही इनका मंत्र है।
ओ अमीश जी, अमीश, अमीश,
जी जी जी
1931 तक इस देश में कास्ट सेंसस होता था।
1931,
सुनिए, 1951 में रोका किसने, वो गलत थे कि नहीं, पहले ये बता दो।
बता दीजिए उन्नीस सौ इक्यावन में जो रोका था।
1931, 1951, ये कह रहे 2023, 2024, इनसे कुछ भी सवाल पूछो, 1930 में ये हुआ, नेहरू जी ने ये किया, मुगलों में ये किया, अशोका जी ने ये किया, नेहरू जी ने वो किया, इंदिरा जी, अरे मोदी जी ने क्या किया वो बताओ ना देश को।
1951 में गलत थे रोकने वाले, वो तो बता दो। आज अगर आपने मन बदला है इस पर तो बताइए ना, नेहरू जी गलत, इंदिरा जी गलत, राजीव जी गलत, बताइए पहले कि राजीव नेहरू और इंदिरा गलत थे, बताइए आपके अंदर हिम्मत हो तो।
ठीक है, अब वक्त है एक ब्रेक का, देखते रहिए News18 इंडिया पर।
रक्षा क्यों नहीं कर पाए? आज वो रक्षा कर रहे हैं तो भी नहीं ऐतराज है।
और कह रहे चोरी कर
भैया वो तो माल बचाएंगे अपना, चाणक्य की नजर है माल पे।
कि चोर आए और चोर से हम ना डरे। अरे चोर आ रहे हैं ना चोरी करने, तो हम तो हम तो सुरक्षा करेंगे। मैं आपको नहीं।
ये चोर है।
अब मेरा प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, जो हर समय हम अखिलेश यादव हो चाहे कोई भी विपक्ष का नेता हो, पीडीए की बात कर रहा है, पिछड़ा, दलित, आदिवासी और अल्पसंख्यक की। ये बताइए समाजवादी पार्टी में कब पिछड़ों को अध्यक्ष बनाएंगे? पिछड़ा मतलब स-, मैं शेड्यूल कास्ट की बात कर रहा हूं, कब, अ, अल्पसंख्यक को आप चीफ मिनिस्टर बनाएंगे? ये पहला प्रश्न आपसे है। दूसरा हमारा क-, तहसीन भाई से प्रश्न है। देखिए, आप बात करते हैं कि ओबीसी, ओबीसी का राहुल गांधी हर जगह हल्ला मचा रहे हैं। 1953 में कमेटी बनी थी, 55 में रिपोर्ट काका काल-, केलकर की आ गई थी, नेहरू जी ने उसको लागू नहीं किया।
हम्म,
1990 में म-, 80 में मंडल कमीशन की रिपोर्ट आ गई थी, भाई इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने लागू नहीं किया।
आए गई थी।
तो ये बताइए ये दोहरा चरित्र क्यों है? मेरे दोस्तों दोनों प्रश्नों को दोनों मित्र हमारे आंसर दे रहे हैं।
जी जी जी, आप राजकुमार भाटी पहले आप जवाब दे दीजिए संजय जी की बात पर।
नहीं, मेरा पहला जवाब तो ये है कि अगर सुबह का भूला शाम को घर आ जाए तो उसे माफ़ कर देते हैं, ये बात नहीं नहीं, मैं आप, आप ये बात सही है जो आपने अमीश जी,
अपने पार्टी में तो रख लीजिए, अपनी पार्टी में तो बना दीजिए किसी अल्पसंख्यक को चीफ मिनिस्टर, किसी
पीएम ने क्यों कहा है पाप है?
मेरा जवाब
पीएम ने क्यों कहा है पाप है?
अल्पसंख्यक को कम से कम अध्यक्ष बना दीजिए भाटी जी।
जवाब तो सुन लो, मैं कह किस बात पर रहा हूँ।
जी जी जी, जवाब। जी जी जी।
उन्होंने सवाल उठाया कि congress ने रोकी थी जनगणना, लेकिन congress अब तो समर्थन में है, कह तो रही है हम जाति जनगणना कराएंगे।
करो।
आप कब इस भूल को सुधारोगे? आप तो हमेशा ओबीसी के विरोध में रहे, जब मंडल लागू हुआ तब विरोध में रहे। आपके राज में, आपके शासन में तो दलित और पिछड़ों के सिर पर पेशाब किया जा रहा है। मध्य प्रदेश में वही घटना हुई और वही घटना उत्तर प्रदेश में हुई। आपके राज्य में इतना उत्पीड़न है, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में ओबीसी कैंडिडेट को बाहर कर दिया गया और जनरल कैंडिडेट भर लिए गए, और वो कैंडिडेट अब प्रदर्शन कर रहे हैं तो पुलिस उन पर लाठियां बजा रही है।
अमीश भाई।
पिछड़े को और अल्पसंख्यक को कब बनाओगे? इन्हें यही पता नहीं है कि अखिलेश यादव भी पिछड़े वर्ग से ही आते हैं, ये इनके सवालों की सीमा है।
अरे एक सेकंड रुक जाइए सर, दस सेकंड दो।
दूसरी बात, किस वर्ग का व्यक्ति कुर्सी पर बैठा ये महत्वपूर्ण नहीं है, किस वर्ग के लिए काम कर रहा है ये महत्वपूर्ण है। आपने अब देश के प्रधानमंत्री अपने आप को ओबीसी कहते हैं, लेकिन ओबीसी के हकों की सबसे ज्यादा हकमारी प्रधानमंत्री मोदी के शासन में हुई है। आज ओबीसी राजनीति सब आउट कर दिया गया है, ओबीसी के गले पर छुरे चलाए जा रहे हैं। क्या बात आप करते हो? पीडीए की आप बात कह रहे हो, सुनिए
नहीं, आप क्या कह रहे हैं ओबीसी के गले पे छुरे चलाए जा रहे हैं?
नहीं, नहीं, अमित जी देखिए,
आपने पी
एक सेकंड, एक सेकंड,
एक एक
ओबीसी, ओबीसी को संवैधानिक दर्जा देने वाले प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी थे। उन्होंने 2014 में जो है उसको संवैधानिक दर्जा दिया, उसकी कमेटी बनाई ओबीसी कमेटी की।
ये क्या होता है संवैधानिक दर्जा? ये क्या होता है संवैधानिक दर्जा? फर्जी बातें मत करिए, फर्जी बातें मत करिए।
आपके लिए पिछड़े समाज में यादव सिर्फ अखिलेश यादव है। कहना चाहता हूं, जो मोदी मैजिक देखना चाहते थे, मैजिक से लोगों को गायब किया जाता है। अगर आपके राजस्थान में सबसे बड़े जादूगर को मोदी जी गायब कर दे, वही मोदी मैजिक है। आप 18 साल जो आप शासन चल रहा है मध्य प्रदेश के अंदर, अगर आप उसके अंदर भारतीय जनता पार्टी लगातार आ रही है और congress बिना मुद्दों के जा रही है चुनाव लड़ने, आज तक congress संघर्ष कर रही है, यह congress के लिए चिंता का विषय है। इस, इसको आपको अंदर झांकना पड़ेगा और congress के नेतृत्व को नहीं, भाई 18 साल से तो भारतीय जनता पार्टी शासन कर रही है।
अरे चिंता का विषय भाजपा को है भाई, सारी चार स्टेट में congress की सरकार आने जा रही है, तीन तारीख का सब्र करिए।
अमीश जी,
और मैं बार बार कह रहा हूं, एक बहुत बहुत सवाल है मेरा, देखिए आप आज देख लीजिए मोदी जी का कहीं पर चेहरा नहीं है, आज उन लोगों का चेहरा है जो मुख्यमंत्री भी नहीं बनेंगे, मगर ऐसे लोगों का आज चेहरा है।
राहुल गांधी का चेहरा कहाँ है? राहुल गांधी कहाँ है इसमें? राहुल गांधी कहाँ दिख रहा है आपको?
अरे मुख्यमंत्री की बात हो रही है भैया, प्रधानमंत्री की बात नहीं हो रही।
अरे राहुल गांधी कहाँ?
अरे ठीक है, आ, आ, अरे ठीक है, अब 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 सारा सीज फायर थोड़ी देर कर लेते हैं।
मोदी मैजिक अगर है तो मोदी जी का फोटो कहाँ है?
मोदी मैजिक है कि नहीं है? देखिए, कोई भी चुनाव हो, एक एक इंटरेस्टिंग एनेक्डोट मैंने देखा है बीते 12 सालों के अंदर। अब 2013 से ये घटनाक्रम शुरू होता है और आज 2023 यानी 10 साल हो गए इसको लगभग लगभग। नरेंद्र मोदी का मैजिक है कि नहीं है? पिछली बार 2013 के vidhansabha chunav में मोदी मैजिक हो है, अगर देश के अंदर तो vidhansabha chunav जीतने चाहिए, BJP वो चुनाव जीती। 2014 में मोदी मैजिक है कि नहीं है, BJP चुनाव जीती। उसके बाद एक बड़ा चुनाव होता है 2017।
का विधानसभा, उत्तर प्रदेश का चुनाव, उत्तराखंड का चुनाव, वहां मोदी मैजिक है कि नहीं है? BJP चुनाव जीती तब तो योगी जी का चेहरा नहीं था, फिर 2019, फिर 2022 और आज हम 2023 पे आ गए। वो मोदी मैजिक पे निरंतर सवाल आते हैं और हमेशा इसके जवाब दिए जाते हैं, BJP के से भी, एक्सपर्ट्स के भी और विपक्ष के भी। लेकिन एक मूलतः बड़ा महत्वपूर्ण बात पर मुद्दे पर बात गई है। लेकिन एक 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 सवाल आप ही से, आप ही से सवाल है, आप ही से सवाल है सर, क्या आपको लगता है कि जो आ, congress की प्लानिंग थी कि हम अपने बूते पर जाएंगे, अपने आप को सबसे बड़ा दिखाएंगे और इंडिया गठबंधन में फिर अपनी हम दादागिरी करेंगे, यानी पॉलिटिकल दादागिरी की मैं बात कर रहा हूं, क्या आपको लगता है उसको झटका लगेगा जिस तरह का एग्जिट पोल दिखा रहा है?
नहीं, मुझे एक वाक्य बोलना तो केवल। जो आप मोदी मैजिक की बात कर रहे थे, इसका तो बहुत ही सटीक जवाब अब संजय जी ने दिया, किसी ने ध्यान नहीं दिया। तहसीन भाई ने, मैं सोच रहा था तहसीन भाई पूछेंगे, संजय जी ने कहा अगर BJP जीते तो मोदी मैजिक की बात करनी चाहिए और BJP हारे तो मोदी मैजिक की बात कतई नहीं करनी चाहिए। संजय जी ने कहा आप रिपीट करके देख सुन लें
तो संजय जी,
आप, अब मैं गारंटी देता हूं आप दस दस लाख की शर्त लगाई, उन्होंने यही बोला। क्या बात कर रहे हो आप?
अरे संजय जी यहां पर है, आप तो ऐसे जी करें, संजय जी, संजय जी चले गए हैं बोलकर, कमाल है आप लोगों, आप लोगों की।
आप रिपीट करके सुन लें।
मेरे पास माइक है।
वहां से एक है जी, वो माइक है उनके पास
नहीं, मैंने मैंने कहा था कि सिंपलिस्टिक एनालिसिस नहीं होना चाहिए कि अगर BJP हार भी जाए चारों राज्यों में तो सीधा संपर्क में संबंध ना हो कि मोदी मैजिक काम नहीं किया, और अगर
जी।
हाँ, यही मैं कह रहा हूं, मैं क्या कह रहा हूं,
BJP जीत जाती है तो आप कहें मोदी मैजिक काम किया। ऐसा ऐसा विश्लेषण नहीं होना चाहिए। मोदी मोदी की का अट्रैक्शन, प्रधानमंत्री मोदी के लिए अट्रैक्शन अभी भी बरकरार है।
और अब इस समय एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, कर्नाटक में रिसोर्ट बुक कर लिए गए हैं, ऐसी जानकारी मिल रही है। आइए क्या इस पर ताजा अपडेट है जान लेते हैं, नेताओं ने क्या कुछ कहा है।
माननीय मुख्यमंत्री गहलोत साहब और कॉन्फ्रेंस में गवर्नर से मिले आए और वो बाड़ाबंदी की तैयारी भी उन्होंने कर ली। आंध्र प्रदेश में कोई दो बड़े रिसोर्ट बुक करा दिए हैं। अब जहाज उड़ेंगे, वहाँ जाएंगे और तीन तारीख को परिणाम आएंगे तो उसमें ज़्यादातर उसको रिसोर्ट को खाली करके आ, आ, लौट आएंगे, कुछ नहीं मिलने वाला।
कहाँ बुक कराए रिसोर्ट?
बेंगलोर के, बेंगलोर बड़ा शहर है देश का।
हो सकता है रिसोर्ट बुक हो गए हो, लेकिन मेरी जानकारी में नहीं है। और यदि मान लो डॉक्टर किरोड़ी लाल जी ये कह रहे हैं और डॉक्टर साहब की बात में दम भी मान ले, तो यदि ये जो आंकड़ा आ रहा है एग्जिट पोल का, तो, तो BJP Congress दोनों सब तैयारी करेगी। और ये कोई भजन कीर्तन करने के लिए तो है नहीं, और नाम अशोक गहलोत है तो वो तो खिलाड़ी आदमी है।
हॉर्स ट्रेडिंग करने वाले तो वो तो माहिर है, अब भाजपा और बीआरएस दोनों माहिर हैं इन बातों पे। पिछले बार भी हमारा 12-16 एमएलए को खरीद लिए, अब की बार ये ड्रामा नहीं चलेगी। हम पूरे ताकतमान बन के बैठे हैं।
और अब मेरे साथ प्रदीप भंडारी भी जुड़ गए हैं, तो जोरदार अभिनंदन उनका भी, जोरदार तालियां उनके लिए भी।
मेरे साथ कई सारे मेहमान हैं, लेकिन आखिरकार शहजाद पूनावाला, आप लोगों ने कितना मजबूर कर दिया है इन सबको अपने विधायक उड़ाने पड़ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि डर रहे हैं कि कहीं BJP वाले लोग ना आ जाएं, ले ना जाएं, ऐसा क्या कर दिया, माहौल क्या बना दिया आप लोगों ने?
देखिए, ये पहली बार ऐसा है, पहली बार ऐसा नहीं हो रहा है कि अपने ही विधायकों के प्रति या जो जिनको टिकट दिया उनके प्रति इतना भारी अविश्वास कि ये टिकाऊ नहीं, ये बिकाऊ है कि तुरंत कोई ऑफर आएगा तो वो चले जाएंगे, तो इसलिए उनको बाड़ेबंदी में रखना। और सरकार भी तो साढ़े चार साल राजस्थान में ऐसी ही चली है, रिजॉर्ट से ही चलने वाली सरकार है। अब विपक्ष भी है तो रिजॉर्ट से ही चलेगा, परंतु बताइए ना कि इनको, इनके कहाँ विधायक गए? बीआरएस में बारह विधायक चले गए थे, तेलंगाना में congress के विधायक, हमने तो कुछ नहीं किया था, बीआरएस चले गए थे। इसीलिए उनकी तो प्रथा है कि टिकट लेते हैं, लड़ते हैं और फिर अगले दिन कहीं और चले जाते हैं, तो इनकी तो ये प्रथा रही है, रिजॉर्ट से ही चलते हैं ये लोग।
अमित जी,
जी जी, लेकिन लेकिन क्या प्रदीप भंडारी रिजॉर्ट पॉलिटिक्स की जरूरत पड़ेगी या जनता क्लियर कट मैंडेट देगी?
देखिए, राजस्थान के अंदर अमीश जी जनता क्लियर कट मैंडेट देगी और जो रिवाज है राजस्थान के अंदर सरकार बदलने का, ग्राउंड पे सेंटिमेंट यही है कि भारतीय जनता पार्टी राजस्थान के अंदर सरकार बनाएगी।
जी।
मध्य प्रदेश के अंदर भी अगर आप देखेंगे तो महिला वोट ने ज्यादातर भारतीय जनता पार्टी को वोट किया है और इसी कारण भारतीय जनता पार्टी का चुनाव में सरकार बनाने के चांसेस ज्यादा हैं। तो इस बार चांसेस बहुत कम है कि रिजॉर्ट की पॉलिटिक्स चलेगी, पर ये, ये दर्शाता है अमीश जी जो कल तक कह रहे थे कि भाई एक तरफा वर्डिक्ट आने वाली है congress पार्टी के पक्ष में, आज वो खुद 24 आवर्स बाद कॉन्फिडेंस उनका कम होते जा रहा है।
तहसीन जी, तहसीन तहसीन पूनावाला, कॉन्फिडेंस की कमी है एक,
मैं मैं दो चीज, कोई कोई कॉन्फिडेंस की कमी नहीं है, कोई कॉन्फिडेंस की कमी नहीं है।
या तैयारी है ये?
मैं तो डांस करते हुए आया था, लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूं अमित जी, ये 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 मैं ये एक नहीं नहीं
क्या बोला, क्या बोला आपने?
इनको काहे बाड़ेबंदी में बंद कर रहे, रिजॉर्ट में काहे तालों में बंद
अमित जी, हमारे बीच में बोला जाता है, आ, मैं
वो कह
करके रखा
मैं उसी का
रहे हैं कि
है?
उत्तर दे रहा था। अगर आप अगर आप अगर आप थोड़ा सा धैर्य रख दे, उसी का जवाब दे रहा था।
आप डांस करते हुए आ रहे हैं तो इनको बाड़ेबंदी में बंद क्यों कर रहे हैं? जी जी, तीस सेकंड और ले लीजिए।
ये पहली बार मेरी जिंदगी में मैं सुन रहा हूं कि चोर आए और चोर से हम ना डरे। अरे चोर आ रहे हैं ना चोरी करने, तो हम लोग हम तो सुरक्षा करेंगे। मैं आपको नहीं कह रहा हूं व्यक्तिगत तौर से, तो जो चोरी कर रहे हैं ये पहली बार हो रहा है, वो चोर कर रहे हैं मास्टर स्ट्रोक, चाणक्य नीति, और हम अपना बचाव कर
ये चोर है।
एक वाक्य,
रहे हैं। ये आप रिजॉर्ट पॉलिटिक्स है, अरे चोरी बंद करो, हम नहीं जाएंगे रिजॉर्ट में, आप चोरी करें तो आपको रिजॉर्ट में जाना पड़ता है। लेकिन सर, लेकिन सर एक लाइन, एक सर एक लाइन,
ए, एक वाक्य, एक वाक्य,
द-, दस सेकंड, दस सेकंड ले लीजिए।
एक, एक दस सेकंड और। सर ये एक चीज मुझे बहुत सरप्राइजिंग लगता है कि वोट जो होता है ये तो सीक्रेट होता है, लेकिन ये सारे लोग कह देते हैं महिलाओं का वोट या जा रहा है, ओबीसी का वोट, ये सीक्रेट वोट में ये ऐसा कैसे होता है कि सबको पता चलता है कि किसका वोट कहां जा रहा है? भैया वोट तो सीक्रेट होता है ना
चोरी से याद आया, आपने चोरी की बात की, एक सेकंड, एक सेकंड, चोरी से याद आया, राजस्थान के अंदर बहुजन समाज पार्टी के छह से सात विधायक थे, किसने चोरी करे कोई बूझे तो जाने,
हाँ, एक सेकंड, ए, एक एक वाक्य, केवल एक वाक्य, हाँ,
भैया, रिजॉर्ट में तो नहीं
किसने
एक वाक्य,
लेके गए
चोरी करे थे?
एक वाक्य, केवल एक वाक्य,
भाई, उन्होंने जो
समाजवादी पार्टी के मध्य प्रदेश में विधायक थे,
केवल
उन्होंने ज्वाइन किया ना, उन्होंने जो ज्वाइन किया ना मेरे
किसने चोरी करे थे? वहां चोर कौन था?
केवल एक वाक्य, केवल एक वाक्य, देखिए, केवल एक वाक्य।
ओके शहजाद, शहजाद, शहजाद,
इन्होंने किसी को चोर तो नहीं कहा, परंतु अपने विधायकों को माल समझना कि कहीं पर भी कोई आकर उनको उठाकर ले जा सकता है। और पिछली बार जब ये तथाकथित चोरी का आरोप लगाया तो इन्होंने केस किस पे किया? सचिन पायलट पर सेडिशन का केस डाला था कि सेडिशन का केस डाला था कि सचिन पायलट चोरी कर रहे थे।
अमित जी, जब जब
जी जी, लेकिन देखिए चोरी का अनुभव तो आपको भी है, आपके विधायक भी चोरी हो गए थे और चोरी किसने करे थे आप ही बताइए, बता दीजिए।
चोर
आज दिल पे हाथ रख के, भाटी जी आपके साथ हम, हमारा परिचय बहुत पुराना है, तो दिल पे हाथ रख के बता दीजिए, मध्य प्रदेश में आपके विधायक किसने चोरी करे थे?
नहीं, पहले तो आप अपने सेंटेंस में थोड़ा सुधार करो, हमें चोरी करने का नहीं है, हमारा माल चोरी हुआ होगा।
जी नहीं नहीं, मतलब आपका माल चोरी हुआ। अच्छा, किसने चोरी करे थे, मैं वही सवाल, किसने चोरी?
मध्य प्रदेश में हमारा एक ही विधायक जीता तो वो आज तक भी हमारे साथ है, वो चोरी नहीं हुआ।
जी जी जी
लेकिन जब कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गोवा की सरकारें विधायकों के फेरबदल से गिराई गई थी, तब BJP के प्रवक्ता congress वालों से धमका धमका के पूछते थे, रक्षा क्यों नहीं कर पाए अपने विधायकों की, रक्षा क्यों नहीं कर पाए?
बिल्कुल।
आज वो रक्षा कर रहे हैं तो भी नहीं ऐतराज है।
हाँ, कह रहे चोरी कर।
भैया वो तो माल बचाएंगे अपना, चाणक्य की नजर है माल पे, अपना माल बचाएंगे,
हाँ।
जी जी जी, जवाब जवाब
और उसको मास्टर स्ट्रोक कहते हैं।
इसमें गलत क्या है?
जवाब, शहजाद का जवाब, शहजाद का जवाब, तीस सेकंड।
देखिए, वैसे तो विधायकों के विधायकों के हॉर्स ट्रेडिंग की तो हमने बातें सुनी है।
हॉर्स ट्रेडिंग के ऊपर जी,
पहली बार अगर पूरा स्टबल उठाकर चोरी करने का काम किया तो वो congress ने किया था। महाराष्ट्र में वोट हमें मिला था शिवसेना के साथ, उन्होंने पूरा स्टबल उठा लिया था। बिहार में वोट हमें मिला था, पूरा स्टबल उठा लिया था। तो ये तो स्टेबल चोरी करने वाले लोग हैं और टोटी से लेकर स्टेबल तक चोरी करने की आदत किसकी है मुझे लगता है जनता को पता है।
क्या आपको लगता है छत्तीसगढ़ के अंदर क्लियर कट congress की सरकार आ रही है?
बिल्कुल सरकार आ रही है।
कारण कारण कारण
कारण यह है कि जो जो वहाँ के लोकल लीडर है उनको दरकिनार कर, करा गया, इस वजह से जो है सरकार वहाँ पे बदल रही, मतलब आ रही है सरकार congress.
बदल बदल रही है, आप कह रहे बदल, अच्छा बदल गए, आप बोल गए, गलती से बदल गए बोल गए। अच्छा अच्छा, ये बताइए केजरीवाल जी का, केजरीवाल जी का कहीं खाता खुल रहा है?
भारत भारतीय भा, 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 केजरीवाल जी के वोटों के प्रतिशत में निश्चित तौर पे इजाफा तो होना ही है, माइनस तो माइनस तो होना नहीं है, प्लस तो होना ही है।
एक इस सवाल का जवाब, केजरीवाल जी का खाता खुल रहा है? खाता नहीं खुलेगा।
मैं सिर्फ ये कह मैं मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी इस बार इतनी मजबूती से लड़ी है कि सांसदों को उतार के विधायकी का चुनाव लड़वा दिया है, इतनी मजबूती से लड़ी है ये।
इंडिया गठबंधन का भविष्य, इंडिया गठबंधन का भविष्य,
दो, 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 बेहतर है ना, बेहतर है।
अच्छा, इंडिया गठबंधन का भविष्य,
राज्यों के चुनाव में आप इंडिया गठबंधन का भविष्य तलाशने का प्रयास कर रहे हैं, लोकसभा आने दीजिए, उसके बाद में आपको।
ठीक ठीक है, ठीक है, ठीक, आप, आप मौका दे रहा हूं,
देखिए, मुझे लगता है कि राहुल गांधी साहब की जो भारत जोड़ो यात्रा थी, और अमित साहब आपसे भी काफी वक्त पहले हुआ था, उसका असर जो है, उसका असर जो है, जो अंडर करंट था, वो आपने कर्नाटक के अंदर भी था, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ के अंदर भी है। क्योंकि अगर ये नहीं होता, भारत जोड़ो यात्रा मैन टू मैन कनेक्शन था, पर प्लीज सर मैन, और उसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी उस अंडर करंट
पर्सनल डिबेट मत करिए। जी जी, ये एक अच्छा, एक अच्छा, एक अच्छा पॉलिटिकल पॉइंट लेके आए हैं भारत जोड़ो यात्रा। मैं प्रदीप आपकी बात आना चाहता हूं, भारत जोड़ो यात्रा का BJP कितना भी नकारे, बस there is a impact of Bharat Jodo Yatra, चाहे वो कर्नाटक हो चाहे वो तेलंगाना की बेल्ट हो। और congress भी अगर मध्य प्रदेश में थोड़ी मजबूत दिखी लड़ाई के लिए तो kamalnath एक बहुत बड़ा फैक्टर थे, लेकिन भारत जोड़ो यात्रा भी फैक्टर रहा। लेकिन वो दिन लग गए हैं जिसमें राहुल गांधी को लाइटली BJP ले सकती थी। It is a fact now.
देखिए अमीश जी, Amish जी अच्छे यूट्यूब पे वीडियोस बनाना, लाइक्स लाना, व्यूज लाना और चुनाव में जीतना इसमें फर्क है। भारत जोड़ो यात्रा का जो फर्स्ट अगर ट्रेलर ऑफ प्रूफ होगा वो अगर 2024 के अंदर अगर congress पार्टी राहुल गांधी को या इंडिया अलायंस राहुल गांधी को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार डिक्लेयर करे और उस भारत जोड़ो यात्रा में विश्वास करे और कहे कि हाँ भारत जोड़ो यात्रा सक्सेसफुल हुई है और हम राहुल गांधी को प्राइम मिनिस्टर उम्मीदवार डिक्लेयर करते हैं, तब मैं आपकी बात से अग्री करूंगा कि भारत जोड़ो यात्रा सक्सेसफुल हुई है। इस अलायंस के कोई भी सब नेता खुद जाके अगर कह दें, अगर आप माइक लेके जाओ कहे कि भारत जोड़ो यात्रा सक्सेसफुल हुई और हम राहुल गांधी को प्रधानमंत्री उम्मीदवार डिक्लेयर करना चाहते हैं, 60% अलायंस के लोग अग्री नहीं करेंगे। मेरे हिसाब से जब समाजवादी पार्टी और बीएसपी आई थी उत्तर प्रदेश के अंदर, भारतीय जनता पार्टी का उत्तर प्रदेश में वोट शेयर बढ़ा था और लोकसभा में BJP की ज्यादा सीटें आई थी। इसको आप रिकॉर्ड कर लीजिएगा। राहुल गांधी को अगर इंडिया अलायंस प्रोजेक्ट करेगा इस प्राइम मिनिस्टीरियल फेस, BJP की 24 में सीटें बढ़ेंगी।
अच्छा ठीक, okay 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 okay, Rajkumar Bhati, Rajkumar Bhati at the point, okay
Amit ji
अमित जी, अमित जी, अमित जी,
आप जिन लोगों को आप
five second.
एक अगर भारत छोड़ो का इंपैक्ट है तो आप इनसे कहिए कि ये कहें कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे। भाटी जी से पूछिए सपा अलायंस के
अमित जी,
आप जिन लोगों को अपने शो में राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर बुलाते हैं, वो झूठ क्यों बोलते हैं पार्टियों के पक्ष में?
अच्छा ठीक है,
प्रदीप भंडारी कह रहे हैं कि BJP की वोट बढ़ी, सीट बढ़ी थी, 11 सीट कम हुई थी, 19 में 11 सीट कम हुई थी, आपने सीट कहा है, सीट भी कम हुई थी, वोट भी कम हुआ था।
वोट वोट अरे 49 परसेंटेज उत्तर प्रदेश के अंदर BJP का वोट शेयर था 2009। अरे भाटी जी थोड़ा पढ़ के आइए, दो सुनिए सुनिए एक सेकंड सुनिए, अच्छा सुनिए
अरे मैं बता रहा हूं, जिम्मेदारी के साथ बता रहा हूं, चेक करके आया करो, पढ़ के
अच्छा ठीक है, राजकुमार भाटी आप
एक सेकंड सुनिए सुनिए,
आया करो।
बोले, एक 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 एक
बोलिए बोलिए बोलिए।
11 सीट यूपी में BJP की कम हुई थी, वोट शेयर ये उसमें तिकन लगा रहे हैं।
करके, एक एक करके। दो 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 हजार उन्नीस में
दो, दो हजार चौदह के मुकाबले दो हजार
हाँ कम हुई थी, कम कम हुई थी,
मैं मैं रिस्पॉन्ड
तिहत्तर सीट थी 2014 में।
पर वोट शेयर, वोट शेयर में तो इजाफा था,
मैं
वोट शेयर इसलिए ज्यादा दिखाई देता है कि आधी सीटों पे एसपी लड़ी थी, आधी पे बीएसपी लड़ी थी।
अरे
करेक्ट।
पर वोट शेयर तो वोट शेयर है सर।
अगर सारी सीटें लड़ते, हाँ वोट शेयर भी नहीं बढ़ा था,
अरे अमीश जी 10 सेकंड का मुझे अमीश अमीश जी
नहीं सर,
जी जी,
अमीश जी रिबटल दीजिए।
अरे वोट से तो
एक एक
नहीं नहीं मुझे रिबटल,
एक सेकंड,
एक सेकंड, शहजाद कुछ ऐड करना चाह रहे हैं, आप भी कुछ ऐड कर, मैं शहजाद,
एक नहीं एक मेरे को रिबटल दीजिए।
एक सेकंड, एक सेकंड।
एक शहजाद दस सेकंड।
भारत जोड़ो यात्रा के बाद छह राज्यों के चुनाव हुए, सिक्स Assembly election, उसमें चार BJP जीती, दो congress जीती। तो ये कैसा इंपैक्ट है? और भारत जोड़ो यात्रा का इतना इंपैक्ट है तो पहले अखिलेश को मध्य प्रदेश में जोड़ो, फिर पंजाब और दिल्ली में आम आदमी पार्टी को जोड़ो और बंगाल में
जी जी जी, प्रदीप भंडारी, प्रदीप भंडारी,
अमीश जी
दीदी को जोड़ो, बाकी जनता बाद में जोड़ो।
आखिरी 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 एक मिनट, आखिरी एक मिनट, प्रदीप भंडारी बीस सेकंड, शार्प ट्वेंटी सेकंड।
अमीश जी अमीश जी भाटी जी को 10 सेकंड, भाटी जी थोड़ा पढ़ के आए। जितना उत्तर प्रदेश में BJP को 2014 में वोट पड़ा था उससे ज्यादा BJP को 2019 में वोट पड़ा था। सपा बसपा का मिला के वोट BJP का 42 42 परसेंटेज 2014 में वोट शेयर था, 49 परसेंटेज वोट शेयर है।
नहीं पड़ा था, नहीं पड़ा था, नहीं पड़ा था, नहीं पड़ा था, नहीं पड़ा था। आपने तो यह भी कहा कि सीट बढ़ी थी, सीट ग्यारह कम हुई थी।
ओपन चैलेंज है मेरा,
अरे ठीक है सर,
नहीं,
खोलिए गूगल, खोलिए गूगल खोलिए, अभी गूगल खोलिए।
लोकसभा में बड़ा है, सही बोल रहा है,
अगर 49 परसेंटेज वोट शेयर नहीं
सही बोल रहा है
गूगल की
ओके
नहीं अमीश जी,
राजनीति हम नहीं करते।
संजय राणा। अच्छा ये वोट शेयर कैसे, अगर अगर BJP, अगर BJP की सीटें कम हुई और सपा बसपा साथ लड़ी तो वोट शेयर तो बड़ा ही होगा या कम हुआ है?
अमीश जी देखिए, अमीश जी अमीश जी अमीश जी अमीश जी इनको बोलिए कि इस वक्त खोलिए। अगर
देखिए वोट शेयर अलग होता है और दो दूनी चार कभी नहीं होते। जब देखिए सपा का वोट शेयर आप देख लीजिए और उसको जोड़ लीजिए बसपा के वोट शेयर से, लेकिन बराबर नहीं हुए थे। तो जो, जो 2019 का प्रदीप भाई बता रहे हैं वोट शेयर बढ़ गया था, नो डाउट सीट कम हो गई थी, लेकिन उसको समझने की जरूरत है। ये सीट की बात कर रहे हैं, वो वोट शेयर की बात कर रहे हैं।
जी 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 जी, लेकिन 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 मैं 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 दोबारा आता हूं और मैं छत्तीसगढ़ के ऊपर प्रदीप भंडारी आपसे सवाल पूछ रहा हूं। क्या आपको लगता है अभी एक एग्जिट पोल आया है जो BJP को बयालीस और congress को पैंतालीस से सैंतालीस सीटें दिखा रहा है, क्या आपको लगता है Chhattisgarh is a close call?
on third of December?
Chhattisgarh एक क्लोज कॉल है, बट congress पार्टी को छत्तीसगढ़ में एज है। भारतीय जनता पार्टी अपने बेस्ट सिनेरियो में 16 जो सीटें हैं वो क्लोज मार्जिन सीट्स है। अगर वो 70 परसेंट वो सीट जीत जाती है तो वो 45 का आंकड़ा छू सकती है। अगर BJP 42 सीट्स भी लेके आ जाती है तो दो सीट्स जो है जेसीसी के पास आ रही है और एक बीएसपी के पास आ रही है, तो which comes down to Congress party 45 44 पाएगी। तो मैं ये डिस्काउंट नहीं कर रहा कि BJP छत्तीसगढ़ के अंदर सरकार नहीं बना सकती, बट congress पार्टी को एज है अमीश जी। और मैं एक से अमीश जी मैं कह रहा हूं उनसे आप कहिए।
जी जी जी, समय समय यहां समाप्त हो रहा है। आप लोग हमारे साथ जुड़े, इस स्टूडियोज में आए, आपने इस चर्चा में भाग लिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन मुझे उम्मीद है कि 3 दिसंबर को नतीजे हमारे ही नेटवर्क के साथ देश की जनता देखेगी, जो सबसे प्रमाणिक नेटवर्क है। आप सबका बहुत बहुत अभिनंदन, व्यूअर्स का बहुत बहुत अभिनंदन। आप सब लोकतंत्र के प्रहरी हैं और मुझे उम्मीद है कि इस बार के चुनाव किसी पार्टी को मजबूत करे ना करे, लेकिन लोकतंत्र को मजबूत करेंगे। नमस्कार, जय हिंद।